आज का सवाल, what is net charge on atom? सिर के ऊपर के charge को हम net charge कहते हैं दोस्तों, जो कि एटम्स के लिए जीरो होता है। देखिए यहाँ पर Fe का atom हमने लिखा है, उसके ऊपर जीरो ऐसा लिखा है, लेकिन बुक्स में हमें जीरो दिखता नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि अगर वो ना भी लिखे तो भी हमें ये मानना है कि उसके ऊपर net charge जीरो है। यहाँ पर ये हीलियम का atom है, इसके ऊपर भी कुछ नहीं लिखा है, मतलब कि आपको मानना है कि उसके ऊपर net charge जीरो है। तो बस ये थी कुछ सिंपल सी बातें net charge के बारे में। आपको मालूम होना चाहिए net charge ऑफ atom जो होता है वो हमेशा जीरो होता है। ये क्यों होता है? Because protons और इलेक्ट्रॉन्स की संख्या जो होती है वो सेम होती है, इक्वल होती है, इसकी वजह से वो एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं shubham सोजित्र आपसे मिलते रहूंगा ऐसे ही किसी ना किसी वीडियो में। Read before you need, if you don't read you don't grow. Hi U C S S later guys.